भारत के पहले सबसे तेज गेंदबाज थे, जिनके सामने खड़े होने पर अंग्रेज खिलाड़ियों के पैर कांपते थे। भारत और पाकिस्तान के cricket बोर्ड ने साल 2006 में Mohammad Nisar के सम्मान में निसार ट्रॉफी की शुरुआत की। इस टूर्नामेंट में दोनों देशों की ओर से घरेलू cricket टूर्नामेंट की विजेता आपस में भी भिड़ती रही है। भारतीय cricket टीम ने साल 1932 में अपना पहला टेस्ट मैच खेला था। CK Nayudu के नेतृत्व में भारत ने England के खिलाफ cricket का मक्का कहे जाने वाले लॉर्ड स्टेडियम में खेले गए शुरुआती टेस्ट मैच को महज तीन दिनों में ही गवा दिया था। तेज गेंदबाज Mohammad Nisar ने भारत के इंटरनेशनल cricket की पहली बॉल भी डाली थी। इंग्लिश कप्तान डगलस जॉर्डिन ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी की थी। England टीम की ओर से Percy Holmes और हर्बर्ट स्वीकल पारी की शुरुआत करने के लिए भी उतरे थे। निसार ने उस मैच में पहला विकेट चटकने के साथ ही पाँच विकेट होल भी पूरा किया था। निसार को अपने करियर में महज छह टेस्ट मैच खेलने का भी मौका मिला, लेकिन इस दौरान उनकी गेंदों की रफ्तार कम सुर्खियों में ही रही है। CK Nayudu ने अपने एक बयान में कहा था कि निसार England के तेज गेंदबाज हेरोल्ड लारवुड से भी तेज हैं। Mohammad Nisar ने 1932 में England के खिलाफ अपने करियर का पहला टेस्ट मैच खेला और 1936 में England के खिलाफ अपना अंतिम टेस्ट मैच खेला। अपने इस चार सालों के अंतर्राष्ट्रीय करियर में Mohammad Nisar को सिर्फ छह टेस्ट मैचों में खेलने का मौका मिला। इन छह मुकाबलों में निसार ने 25 विकेट झटके और उनकी गेंदों की रफ्तार सुर्खियों में रही। वैसे निसार ने अपने प्रथम श्रेणी cricket करियर में काफी मुकाबले खेले और अच्छी सफलता हासिल की। घरेलू cricket में निसार ने तिरानवे मुकाबले खेले और तीन सौ छियानवे विकेट हासिल किए। टेस्ट cricket की एक पारी में उनका सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन 90 रन देकर पाँच विकेट था, जबकि प्रथम श्रेणी विकेट में उनका सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन 17 रन देकर छह विकेट था। अपने करियर में वो 35 बार पाँच विकेट लेने में सफल रहे, जबकि तीन बार एक मैच में 10 विकेट लेने में भी सफल रहे। निसार ने अगस्त 1936 में अपने अंतिम टेस्ट में भी छह विकेट लिए थे। भारत में निसार जैसा कोई भी गेंदबाज खिलाड़ी नहीं रहा। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भारत देश के बंटवारे के चलते हुए उनकी इस उपलब्धि को कोई भी भूल नहीं पाया है। बता दें कि लॉर्ड्स के भारत ऐतिहासिक पहले टेस्ट मैच को देखने के लिए लगभग पच्चीस हजार लोग आए थे।